मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्कार। मैं AP SIR आपको अपने YouTube channel AP sir reasoning classes में स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज हम reasoning में एक नया चैप्टर की शुरुआत करेंगे, उसका नाम है clock यानी घड़ी। तो मेरे प्यारे बच्चों, यदि मैं बात करता हूं घड़ी की, तो घड़ी में कुल एग्जाम में कितने प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि कुल कितने प्रकार से प्रश्न बनते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, कोई भी एग्जाम हो, बैंक को छोड़कर, बैंक में क्योंकि घड़ी से क्वेश्चन नहीं आते हैं, तो बैंक यदि आप छोड़ देते हैं तो जितने भी आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स देते हैं तो उसमें कुल छः प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं और उसी में से कोई ना कोई एक प्रश्न हमारे एग्जाम में आता है। तो मेरे प्यारे बच्चों, यही समझते हैं कि इसमें जो है छः प्रकार जो प्रश्न बनते हैं वो कौन-कौन से प्रकार हैं, इसको सब समझ लेते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, जो सबसे पहला प्रकार बनता है वो होता है, आपको टाइम दिया जाएगा, ठीक है, टाइम टू एंगल कन्वर्जन, इसका नाम है टाइम टू एंगल कन्वर्जन। यानी आपको टाइम यानी समय दिया जाएगा, कोई समय दिया जाएगा और समय से आपको एंगल पूछा जाएगा कि मान लेते हैं चार बजकर पचास मिनट पर कितने डिग्री कोण बनेगा, ठीक है, इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाएगा। तो समय दिया जाएगा और आपको एंगल फाइंड करना होगा, यानी कोण आपको ज्ञात करना होगा। तो किन्हीं दो सुइयों के बीच कोण आपसे पूछा जा सकता है, टाइम देकर एंगल पूछा जा सकता है। तो ये पहला प्रकार हो जाएगा। अगर हम दूसरे प्रकार की मेरे प्यारे बच्चों बात करें तो आपसे आपको एंगल दे दिया जाएगा, ठीक है, एंगल दिया जाएगा यानी कोण दे दिया जाएगा और आपसे पूछ लेगा कि किस समय में ये एंगल बनेगा। जैसे मान लेते हैं आपसे पूछ लिया कि जीरो डिग्री का एंगल तीन से चार बजे के बीच कब बनेगा, ठीक है, ऐसे समय पूछा जाएगा। तो समय आपसे पूछा जाएगा, समय यानी टाइम पूछ लिया जाएगा। तो ये दूसरा प्रकार हो गया। तीसरा प्रकार यहाँ से पूछता है एंगुलर डिस्टेंस, एंगुलर डिस्टेंस से क्वेश्चन पूछा जाता है, यानी कोणीय दूरी, कोणीय दूरी, ठीक है, कोणीय दूरी से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और चौथा जो प्रकार का क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा, टाइम इंटरवल से क्वेश्चन पूछा जाता है, टाइम इंटरवल, टाइम इंटरवल यानी समय अंतराल से, समय अंतराल से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। पांचवा टाइप आपसे पूछा जा सकता है एरर से, जब घड़ी खराब हो जाती है, ठीक है, यानी गलत समय दिखाने लगती है, यानी मतलब गलत समय से, गलत, जब घड़ी खराब हो जाती है, खराबी आ जाती है। और छठवां जो प्रकार इसका है उसका है, छठवां प्रकार है इमेज से, इमेज यानी प्रतिबिंब से संबंधित प्रश्न, प्रतिबिंब प्रतिबिंब, ठीक है, जिसमें हम दो प्रकार का पढ़ेंगे, एक पढ़ेंगे वाटर इमेज और एक पढ़े-, पढ़ेंगे मिरर इमेज। मतलब एक पढ़ेंगे हम लोग दर्पण, मतलब जल प्रतिबिंब के बारे में पढ़ेंगे, जल प्रतिबिंब, और दूसरा पढ़ेंगे हम दर्पण प्रतिबिंब, ठीक है। इसमें दो प्रकार के प्रश्न बनते हैं। और मेरे प्यारे बच्चों कुछ क्वेश्चन आते हैं मिसलेनियस से, तो यानी सातवां टाइप आप डाल सकते हैं, सातवां टाइप है मिसलेनियस, ठीक है, मिसलेनियस, ठीक है, मतलब पूरा एकदम मिक्स करके क्वेश्चन देगा, तो इसको हम मिसलेनियस कहेंगे। तो यानी कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो सात प्रकार के प्रश्न बनते हैं, कोई प्रकार नहीं, इसी में से मिलकर आएगा, ठीक है। तो इसलिए हम छह प्रकार के पूरे प्रश्न कहते हैं कि जो मतलब, अ, टाइप है वो सिक्स प्रकार के, अ, प्रश्न बनाता है। तो मेरे प्यारे बच्चों, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फिर हम लोग एक एक करके सबको पढ़ते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपने ये चीज़ें, अ, नोट कर ली होगी, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं, इसका थोड़ा सा बेसिक समझते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम समझते हैं कि बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ clock, यानी clock का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, उसको पहले हम समझ लेते हैं। फिर इसके बाद मैं इतना ज़बरदस्त तरीका बताऊंगा clock, आप लगे कि हाँ यार ये तो बहुत बढ़िया तरीका है, इससे सेकेंडों हम क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, पहले हम थोड़ा सा बेसिक इसका समझते हैं कि अगर बेसिक हमको आता रहेगा तो हमें क्वेश्चन कैसे भी घुमा कर दे देगा, तो हम क्वेश्चन को आसानी से सोल्व कर सकते हैं। तो देखिए मेरे प्यारे बच्चों, अगर हम बेसिक तरीके में सबसे पहले अगर बात करें, अगर मैं घंटे वाली सुई, तो आप लोग एक हेडिंग बना लेना, अगर नोट्स बना रहे हैं तो एक हेडिंग बनाना, basic concept of clock, basic concept of clock. अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो आप एक हेडिंग बना लीजिएगा, बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ clock. तो मेरे प्यारे बच्चों, इसको सबसे पहले हम बेसिक और कॉन्सेप्ट समझें। तो मैं आपसे अगर भी पूछूं कि ये बताइए, जो घंटे वाली सुई, देखिए अगर यहाँ पर हम घड़ी देखते हैं तो घड़ी में कुल तीन प्रकार की सुइयां हमें दिखाई देती हैं। एक होती है सेकंड का, एक होता है घंटे का और एक होता है मिनट का, ठीक है। तो ये तीन जो सुइयां होती हैं, ठीक है, अगर मैं घंटे वाली सुई की बात करूं कि मेरे प्यारे बच्चों ये बताइए, घंटे वाली सुई है अगर वो बारह पर है, अगर इसको पूरा एक चक्कर लगाना है तो कितना समय लेगी? तो आप कहेंगे बारह घंटा। यानी यहाँ पास अगर बारह पर है अभी और इसको घूम कर अगर पूरा बारह पर ही आना है तो यानी बारह घंटे का समय लेगी। तो यहाँ पास हम ये कह सकते हैं घंटे वाली सुई के लिए, घंटे वाली सुई, अगर पे-, मेरे प्यारे बच्चों अगर घंटे वाली हम सुई की बात करेंगे तो घंटे वाली सुई एक चक्कर पूरा लगाने में, यानी एक चक्कर, एक चक्कर लगाने में टोटल कितना टाइम लेगी मेरे प्यारे बच्चों? तो आप कहेंगे टोटल एक चक्कर लगाने में लेगी बारह घंटे।
बारह घंटे में टोटल एक चक्कर लगा लेगी। तो मेरे प्यारे बच्चों आप एक चीज़ बताइएगा, जब ये बारह, मतलब बारह घंटे में पूरा एक चक्कर लगाएगी तो यहाँ पास कुछ ना कुछ कोण बनेगा। तो अगर कोई भी रेखा ही मतलब घूम कर अपने ही स्थान पर आ जाती है तो यानी यहाँ पास तीन सौ साठ डिग्री कोण बनता है, ये तो आपने ज्योमेट्री में पढ़ा ही होगा, ठीक है। तो ये बताइए जब पूरा एक चक्कर लगाएगी तो पूरा कितने डिग्री कोण बनाएगी? तो आप कहेंगे जो डिस्टेंस चलेगी वो तीन सौ साठ डिग्री की चलेगी। कितना चलेगी? तीन सौ साठ डिग्री का। तो मेरे प्यारे बच्चों अगर हम यहाँ से एक घंटे में निकालेंगे भाई एक घंटे में कितना कोण बनाती है, तो ये बताइए एक घंटे में अगर हम देखें तो एक घंटे में कितना लगाएंगे, बारह में भाग दे देंगे तो तीन सौ साठ बटे बारह, बारह से जब काटेंगे तो यहाँ पास आ जाएगा तीस डिग्री। तो मेरे प्यारे बच्चों आपको ये याद रखना है कि जो घंटे वाली सुई होती है वो प्रत्येक घंटा तीस डिग्री का कोण बनाती है। ये चीज़ आपको मेरे प्यारे बच्चों याद रखना है। जो घंटे वाली सुई होती है वो प्रत्येक घंटा कितने डिग्री कोण बनाती है? तीस डिग्री का, यानी प्रत्येक घंटे तीस डिग्री कोण बनेगा। तो यहाँ से हम ये ज्ञात कर सकते हैं कि जो गैपिंग होता है, ठीक है, वो टोटल कितने होते हैं? बारह गैप होते हैं। तो बारह गैप में कितने बनेंगे? तीन सौ साठ डिग्री। यानी एक गैप यदि कहीं भी हो रहा है, घंटे वाली सुई या मिनट वाली सुई, अगर वो एक गैप बना रही, एक गैप, ठीक है, तो इसका मतलब वो तीस डिग्री चल रही है। एक गैप बराबर तीस डिग्री। तो यहाँ से हम एक और इसको लिख सकते हैं यहाँ पास कि एक यानी वन गैप इक्वल टू कितना होता है? तीस degree. One gap equal to तीस डिग्री, यानी यहाँ से अगर मान लेते हैं मिनट वाली सुई यहाँ है, घंटे वाली सुई यहाँ पास पहुँच गई, तो कितने डिग्री कोण बनेगा? तीस डिग्री कोण बनेगा। मेरे प्यारे बच्चों इस आप, आपको समझ में आया होगा। चलिए अब हम थोड़ा सा और आगे चलते हैं। तो ये बताइए कि एक घंटे में कितने मिनट होते हैं? तो आप कहोगे एक घंटे में मिनट होते हैं साठ मिनट। तो साठ मिनट में जो घंटे वाली सुई होती है वो कितना चलती है? तो कहोगे तीस डिग्री चलती है, तीस डिग्री चलेगी। साठ मिनट में घंटे वाली सुई तीस डिग्री चलती है। तो ये बताइए एक मिनट में घंटे वाली सुई कितना चलेगी? तो आप कहेंगे तीस बटे साठ, तीस बटे साठ। जब इसको काटेंगे तो ये जाएगा एक बटे दो डिग्री। तो मेरे प्यारे बच्चों अगर आपसे पूछा जाए कि जो घंटे वाली सुई होती है वो एक मिनट में कितना चलती है, तो आप ये जवाब देंगे एक बटे दो डिग्री, यानी आधा डिग्री। तो यहाँ पास आपको ये तीन चीज़ें आपको याद रखना है। पहला, अगर मैं पूछूं कि एक घंटे में जो घंटे वाली सुई होती है एक घंटे में कितना चलती है, तो आप जवाब देंगे तीस डिग्री। एक गैप में कितने डिग्री कोण होता है, तो कहेंगे एक गैप में तीस डिग्री का कोण होता है। दूसरा क्वेश्चन अगर मैं आपसे पूछूं कि घंटे वाली सुई एक मिनट में कितना चलती है, तो आप जवाब देंगे एक बटे दो डिग्री। तो मेरे प्यारे बच्चों ये चीज़ आपको समझ में आया होगा। अभी हम इसी को आगे बढ़ाते हैं।
तो मेरे प्यारे बच्चों, अब जो है हम इसमें मिनट वाली सुई के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट सीखते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, यदि, यदि मैं मिनट वाली सुई की बात करूं, मिनट वाली सुई, तो मिनट वाली सुई के लिए आप क्या याद रखेंगे? तो अगर मैं आपसे पूछूं कि ये बताइए, अगर मिनट वाली सुई 12 पर है और पूरा घूम कर, यानी पूरा चक्कर लगाकर 12 पर आना चाहती है तो उसे कितने मिनट लगेंगे? तो आप कहेंगे जो मिनट वाली सुई है अगर वो पूरा घूमेगी ऐसे करके तो 60 मिनट में यहाँ पास आ जाएगी। यानी जो मिनट वाली सुई होती है वो 60 मिनट में, 60 मिनट में पूरा एक चक्कर लगाती है, पूरा एक चक्कर लगाती है। और एक चक्कर में कितने डिग्री कोण बनाती है? 360 डिग्री का। मेरे प्यारे बच्चों, ये चीज़ समझ में आया होगा। यानी 60 मिनट में मिनट वाली सुई 360 डिग्री बनाती है। तो ये बताइए जो मिनट वाली सुई है वो एक मिनट में कितना नाचेगी, ये कितना चक्कर लगाएगी? तो आप कहेंगे तो 60 से इसमें हम भाग दे देंगे 360 में। जब 360 में हम 60 से भाग देंगे तो ये जीरो जीरो कट जाएगा और यहाँ पर कितना आ जाएगा, 6 डिग्री। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपको ये चीज़ याद रखना है कि जो मिनट वाली सुई होती है वो एक मिनट में, एक मिनट में 6 डिग्री का कोण बनाती है। ये आप इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना। जो मिनट वाली सुई होती है वो एक मिनट में 6 डिग्री का कोण बनाती है। ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। अब हम इसके आगे बढ़ते हैं और इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, अब हम समझते हैं सेकंड वाली सुई के लिए। सेकंड वाली सुई, मेरे प्यारे बच्चों, अगर मैं सेकंड वाली सुई के बारे में बात करूं तो जो सेकंड वाली सुई होती है, अद-, यदि मैं सेकंड वाली सुई की बात करूं तो जो सेकंड वाली सुई होती है पूरे घड़ी में अगर मान ले 12 पर है तो 12 पर अगर है, 12 पर फिर आना चाहते हैं तो कितने सेकंड में आ जाएगी? तो कहोगे 60 सेकंड में। यानी जो सेकंड वाली सुई होती है वो 60 सेकंड में, 60 सेकंड में पूरा 360 चक्कर, 360 डिग्री का कोण बना लेती है। मतलब एक चक्कर यानी 360 डिग्री का कोण बना लेती है। अगर मैं कहूँ कि भाई सेकंड वाली सुई एक सेकंड में कितना चलती है तो आप कहेंगे एक सेकंड में 6 सुई है वो एक सेकंड में 6 डिग्री का कोण बनाती है। तो मेरे प्यारे बच्चों, अब जो है हम इससे कुछ क्वेश्चन करते हैं। यदि मैं एक क्वेश्चन आपसे पूछूं, मिनट की सुई, क्वेश्चन है मेरा, मिनट की, मिनट की सुई घंटे की सुई से कितना गुना तेज है? मिनट की सुई घंटे की सुई से कितना गुना तेज है। यानी यहाँ से हमें क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है जो मिनट वाली सुई है वो घंटे की सुई से कितना गुना तेज है। तो मेरे प्यारे बच्चों समझिए पहले, देखिए इसमें क्या कह रहा है, यदि मिनट की सुई के बारे में बात करें करें मिनट वाली सुई, जब कभी भी ऐसे प्रश्न आए मिनट वाली सुई, तो आपको टाइम, टाइम आपको सेम करना है। यानी टाइम अगर सेम रहेगा तो अभी तभी आप मतलब डिस्टेंस को बता पाएंगे कितना गुना तेज है या कितना स्लो है। तो मेरे प्यारे बच्चों अगर मिनट वाली सुई की बात मैं करूं तो ये बताइए जो मिनट वाली सुई होती है वो एक घंटे में कितना चलती है। तो आप कहेंगे कि एक घंटे मिनट वाली सुई एक घंटे में कितना चलती है, 360 डिग्री। मिनट वाली सुई जो होती है एक घंटे में 360 डिग्री चलती है। लेकिन अगर 360 डिग्री ही हम घंटे वाली सुई से कर, करवाएं, घंटे वाली सुई से अगर हम 360 डिग्री चलवाएं तो ये बताएं घंटे वाली सुई होगी उसको 360 डिग्री तय करने में कितना समय लगेगा। या आप डिस्टेंस को सेम कर लीजिए तो पता चल जाए कितना गुना तेज है या स्लो है। ठीक है, तो आपको अगर इस तरह के क्वेश्चन आते हैं तो आपको डिस्टेंस को सेम करना है। तो मैंने 360 कर लिया, अगर 360 में घंटे वाली सुई से चल, चलवाना चाहूँ तो कितने घंटे लगेंगे, तो कहोगे 12 घंटे। यानी 12 घंटे में घंटे वाली सुई 360 डिग्री ट्रेवल कर पाएगी, जबकि मिनट वाली सुई एक ही घंटे में ट्रेवल कर रही है। इसका मतलब ये कितना गुना ज़्यादा तेज है, तो आप कहेंगे 12 गुना। मेरे प्यारे बच्चों तो इसका जो आंसर आएगा, आंसर क्या आएगा, 12 गुना तेज, 12 गुना तेज, इसका आंसर हो जाएगा 12 गुना तेज। चलिए हम इस तरह के एक क्वेश्चन और करते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों मैं एक क्वेश्चन और लिख रहा हूं, यहाँ पास बताइएगा। क्वेश्चन मेरा है सेकंड वाली सुई, सेकंड वाली सुई मिनट वाली सुई से, मिनट वाली सुई से कितना गुना, कितना गुना तेज है। तो मेरे प्यारे बच्चों जैसे मैं एक क्वेश्चन लिख दिया, सेकंड वाली सुई मिनट वाली सुई से कितना गुना तेज है। अब आप इसको कैसे बताएंगे, तो आपको डिस्टेंस सेम करना है बस। तो ये बताइए अगर मैं मिनट वाली सुई के बारे में बात करूं कि भाई जो मिनट वाली सुई है, ध्यान से एक एक चीज़ समझना, मिनट वाली जो सुई है, मिनट वाली सुई, अगर मैं मिनट वाली सुई की बात करूं तो ये बताइए कि पूरा 360 डिग्री घूमने में कितना समय लेती है। तो आप कहेंगे मिनट वाली सुई 60 मिनट में, 60 मिनट में कितना घूमती है, 360 डिग्री। मिनट वाली सुई को अगर घूमना हो पूरा तो 60 मिनट में कितना घूम लेगी? तो आप कहेंगे 60 मिनट में घूम लेगी 360 डिग्री, ठीक है। लेकिन अगर मैं सेकंड वाली सुई की बात करूं, सेकंड वाली सुई, सेकंड वाली सुई, तो सेकंड वाली जो सुई होगी अगर मुझे 360 डिग्री उससे घुमाना है तो उसको कितने मिनट लगेंगे, मिनट में ही बताना है, ठीक है। तो आप कहेंगे 60 सेकंड यानी एक मिनट। तो ये बताइए घंट मिनट वाली जो सुई है वो 60 मिनट में 360 डिग्री ट्रेवल कर रही है और जो मिनट सेकंड वाली सुई है वो एक मिनट में 360 डिग्री ट्रेवल कर रही है। इसका मतलब ये है कि इसका जो आंसर होगा वो कितना गुना तेज होगा? तो मेरे प्यारे बच्चों इसका आंसर होगा 60 मिनट तेज, ठीक है, यानी 60 गुना तेज, 60 टाइम्स फास्ट है, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों इसी प्रकार से एक क्वेश्चन हम और करते हैं, क्वेश्चन नंबर 2। अगर ये आ जाए सेकंड वाली सुई, सेकंड वाली, सेकंड वाली सुई घंटे वाली सुई से, घंटे वाली सुई से, घंटे वाली सुई से कितना गुना तेज है, कितना गुना तेज है। तो मेरे प्यारे बच्चों इसका आप आंसर क्या बताएंगे? तो यदि मैं सेकंड वाली सुई की बात करूं, मेरे प्यारे बच्चों ध्यान समझना, अगर मैं सेकंड वाली सुई की बात करूं, सेकंड वाली सुई, ठीक है, तो ये बताइए पूरा 360 डिग्री चलने में कितना मिनट लेती है? तो आप कहोगे 360 डिग्री चलने में वो एक मिनट लेती है, एक मिनट में 360 डिग्री ट्रेवल कर लेती है। लेकिन अगर घंटे वाली सुई की बात करूं तो घंटे वाली सुई कितने मिनट में 360 डिग्री ट्रेवल करती है? जो घंटे वाली सुई है, ध्यान समझिएगा, 360 डिग्री अगर मैं घंटे वाली सुई से चलवाऊं तो कितना मिनट लेगी? तो आप कहेंगे 12 घंटे में, 12 घंटे में पूरा ट्रेवल करती है। तो 12 घंटों को अगर मिनट में करोगे तो बारह छंग बहत्तर यानी सात सौ बीस मिनट, सात सौ बीस मिनट, यानी जो घंटे वाली सुई है वो 360 डिग्री को ट्रेवल करने में कितना मिनट लेगी? 720 मिनट लेगी। तो मेरे प्यारे बच्चों आप ये बताइए कि 1 से 720 यानी कितना गुना तेज है? तो आप कहोगे एक सौ बीस, सॉरी, सात सौ बीस गुना तेज है, 720 गुना तेज है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 720 गुना। तो मेरे प्यारे बच्चों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस चैनल को लाइक करें, ठीक है, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। मेरे प्यारे बच्चों आज का हमारा ये बेसिक वीडियो था clock का, और कल हम लोग इसमें टाइम टू एंगल कन्वर्जन सीखेंगे और टाइम टू एंगल कन्वर्जन मैं सिखाऊंगा बहुत ही बेहतरीन तरीके से, क्योंकि मैं एक ट्रिक बताऊंगा उसमें और आप देखते ही उस क्वेश्चन को तुरंत यानी सेकंडों में आप सोल्व कर देंगे, ठीक है। आपको उसमें पेन छुआने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यानी पेन आप नाम, नाम मात्र का यूज करेंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों कल वाली जो वीडियो होने वाली है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आप वीडियो कल वाली वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो अब मिलेंगे हम लोग कल यानी नेक्स्ट वीडियो में।